नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और ये जो current affairs है ये 1 से 16 दिसंबर 2022 के बीच जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके बनते हैं वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में शामिल है, आपको प्रैक्टिस के रूप में मिलेगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यू है और ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, चाहे आप स्टेट सर्विस एग्जाम या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए ये वीडियो जो है। खास करके छात्रावास अधीक्षक, पटवारी, आने वाला शिक्षक भर्ती परीक्षा और स्टेट प्रीलिम्स एग्जाम अगर cgpsc की भी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, या अदर स्टेट का भी तैयारी कर रहे हैं तो सभी एग्जाम के लिए आने वाले, जैसे अभी आपका ssc जीडी के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के शुरू करेंगे। और शुरू करने से पहले चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे, सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए इसमें उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया गया है जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सारे क्वेश्चन जरूर सॉल्व किया करें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि कितने क्वेश्चन आपसे बनते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नई चेतना अभियान की शुरुआत की गई है? तो किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा नई चेतना अभियान, याद रखिएगा नई चेतना अभियान की शुरुआत किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा हुआ है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये जो है ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा शुरुआत हुआ है नई चेतना अभियान। अब देखिए, राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत योजना, यह योजना सभी राज्यों में शुरू किया गया है। तो ये इस योजना से नई चेतना जो अभियान है इससे इम्पोर्टेंट फैक्ट जो भी बनेगा उसको भी देखेंगे। तो ये जो है सभी राज्यों में शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य महिलाओं को हिंसा पहचानने और रोकने एवं उनके अधिकारों के बारे में जागरूक करने के लिए तैयार करना है। तो ये इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में किस राज्य में हॉर्नबिल महोत्सव शुरू किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ssc की दृष्टिकोण से देखो या फिर railway group d के दृष्टिकोण से देखें तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है तो ध्यान रखिएगा। हाल ही में किस राज्य में हॉर्नबिल महोत्सव शुरू किया गया है? तो ये नागालैंड में शुरू किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत के किस शहर में इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया जाएगा? तो इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2022 का आयोजन जो है भारत के भोपाल शहर में आयोजित किया जाएगा। ये जो है इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। जी ट्वेंटी के अध्यक्षता संभालने के बाद भारत द्वारा प्रमुख रूप से प्रमुख कार्यक्रमों में से ये एक है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल, मतलब आई I S F 2022 जनवरी 2023 में भोपाल शहर में आयोजित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अगले मुख्य वैज्ञानिक के रूप में किसे चुना गया है? तो देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब है डब्ल्यू एच ओ। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी आपके एग्जाम में शॉर्ट फॉर्म में डब्ल्यू एच ओ लिखा मिलता है, तो याद रखिएगा इसका मुख्य वैज्ञानिक के रूप में किसे चुना गया है। ये हमारे यूट्यूब के कम्युनिटी में भी ये क्वेश्चन दिया गया था और यूट्यूब के कम्युनिटी में जो क्वेश्चन दिया जाता है उसे सॉल्व जरूर करें और कमेंट भी उसमें किया करिएगा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो ये डॉक्टर जेरेमी फरार, ये मुख्य वैज्ञानिक डब्ल्यू एच ओ का मुख्य वैज्ञानिक के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र महिला समूह से हाल में किस देश को बाहर कर दिया गया है? तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र में महिला समूह से किस देश को बाहर कर दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर जो है ये ईरान है। ईरान को बाहर कर दिया गया है। अमेरिकी प्रस्ताव के बाद संयुक्त राष्ट्र महिला समूह ने ईरान को बाहर कर दिया है, लेकिन इस वोटिंग प्रक्रिया में भारत ने भाग नहीं लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस देश ने परमाणु संलयन पर ऐतिहासिक परीक्षण किया है? तो कौन सा देश है जिन्होंने परमाणु संलयन पर ऐतिहासिक परीक्षण किया है? देखिए, आज तक जो भी परीक्षण है परमाणु विखंडन पर हुआ है, लेकिन ये परमाणु संलयन पर हुआ है और यूएसए ने किया है। इसका करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज शामिल किया गया है। एक बार और बता दूं मैं आपको, सारे क्वेश्चन आप नोट डाउन करते चलिए। जितने भी आप नोट डाउन करेंगे और सुने रहते हैं तो वो आपको एग्जाम के लिए याद रहता है। चलिए, परमाणु संलयन परमाणु विखंडन से भिन्न है। परमाणु संलयन की अभिक्रिया सूर्य और तारों में देखी जाती है। संयुक्त राज्य अमेरिका के वैज्ञानिकों ने लंबे समय में खोज के बाद परमाणु संलयन में महत्वपूर्ण वैज्ञानिक प्रगति का दावा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हाल में किसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय जलवायु क्लब की शुरुआत की गई है? तो अंतर्राष्ट्रीय जलवायु क्लब की जो शुरुआत है ये जी सेवन के द्वारा की गई है। तो ए आपका करेक्ट आंसर होगा। विश्वव्यापी जलवायु क्लब की स्थापना जी सेवन द्वारा ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए देशों को एक साथ काम करने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत की सेना हाल ही में किस देश के साथ काजिंद 22 का अभ्यास किया है? तो याद रखिएगा, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एकदम सेलेक्टेड क्वेश्चन है। चलिए, ये भारतीय जो सेना है किस देश के साथ काजिंद 22 का अभ्यास किया है? तो कजाकिस्तान के साथ। सी आपका करेक्ट आंसर होगा।
भारतीय सेना और कजा कजाकिस्तान की सेना ने मेघालय में, अब देखिए कभी आपको जगह भी पूछ लिया जाता है तो किस जगह में अभ्यास किया गया ये काजिंद 22 का, तो मेघालय में किया गया, याद रखिएगा। संयुक्त सेना का अभ्यास किया गया जिसका आयोजन 15 से 28 दिसंबर 2022 के बीच किया जाएगा। तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं आपके। नेक्स्ट है आपका, हाल ही में भारत ने बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का एक सफल परीक्षण किया है जिसकी मारक क्षमता क्या है? तो देखिए इसकी मारक क्षमता है 5000 से 5500 किलोमीटर तक ये मारक क्षमता है अग्नि 5 मिसाइल का। तो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो अग्नि 5 मिसाइल है ये किस तट से किया गया है, तो उड़ीसा तट से एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड से किया गया है सफल परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे तेज 200 रन किस खिलाड़ी ने हाल ही में बनाया है? तो सबसे तेज दोहरा शतक किस खिलाड़ी ने लगाया है एक दिवसीय मैच में? तो ये हैं आपके ईशान किशन। किसने लगाया है? ईशान किशन ने। और एक क्वेश्चन बन सकता है, चलिए ठीक है, ये तो ये रिकॉर्ड पहले किसके नाम पर था? तो ये, ये जो रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड है ये क्रिस गेल के नाम पर था। और ये ईशान किशन अभी हाल ही में ये बांग्लादेश के खिलाफ अंतिम और तीसरा वनडे मैच में ये रिकॉर्ड कायम किया है और मात्र 126 गेंदों में दोहरा शतक लगा करके क्रिस गेल का एक दिवसीय जो सबसे तेज दोहरा शतक था उसका रिकॉर्ड को इन्होंने तोड़ दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आधारित खुदरा मुद्रास्फीति भारत का नवंबर में 2022 में क्या है? तो देखिए खुदरा मुद्रास्फीति मतलब खुदरा जो मुद्रास्फीति है भारत का नवंबर 2022 में क्या है, तो इसका करेक्ट जो आंसर है 5.88 परसेंटेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकोनॉमिक्स से, इसी तरह से डेटा का क्वेश्चन पूछा जाता है आपका, नोट डाउन करते चले जाइएगा। भारत ने मोबिलिटी और माइग्रेशन के संयुक्त घोषणा पत्र पर किस देश के साथ हस्ताक्षर किया है? तो देखिए मोबिलिटी और माइग्रेशन के संयुक्त घोषणा पत्र पर भारत जो है किसके साथ, तो भारत फिनलैंड के साथ जो है हस्ताक्षर किया है भारत के केंद्रीय मंत्री। अब देखिए मोबिलिटी और माइग्रेशन के लिए जो है संयुक्त घोषणा पत्र फिनलैंड के साथ भारत ने हस्ताक्षर किया है, लेकिन क्वेश्चन ये भी बन सकते हैं कि भारत की ओर से कौन से केंद्रीय मंत्री थे, तो विदेश राज्य मंत्री, सॉरी विदेश राज्य मंत्री थे मुरलीधरन, और यही पूछा जाएगा आपका एग्जाम में। वैसे फिनलैंड का नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आप हैटेन हैटेनेन ऐसे करके याद रखिएगा, दोनों के बीच हस्ताक्षर हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका धूम्रपान पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने के लिए किस देश ने तंबाकू कानून पारित किया है? तो देखिए अभी कौन सा देश है जिन्होंने धूम्रपान पर निषेध लगाने के लिए ये तंबाकू कानून, प्रतिबंध लगाने के लिए तंबाकू कानून पारित कर दिया, तो न्यूजीलैंड ने किया है। किसने किया है? न्यूजीलैंड ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप 2022 में महिला एयर पिस्टल में दिव्या टीएस ने कौन सा पदक जीता है? तो देखिए ये राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप 2022 में महिला एयर पिस्टल का ये था। अब इसमें जो है दिव्या टीएस ने ये जो है स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है। कौन सा पदक? स्वर्ण पदक। और क्वेश्चन आपके बन सकते हैं कि ये जो महिला एयर पिस्टल दिव्या हैं ये कहाँ की हैं? तो कर्नाटक की रहने वाली हैं। और इन्होंने किन को हरा करके ये स्वर्ण पदक जीता है? तो ये संस्कृति बाना, और संस्कृति बाना यूपी की हैं, इनको हरा करके गोल्ड मेडल जीत लिया है। ये भी पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप ये कौन सा नंबर का था? पैंसठवें नंबर का राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप था। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से संबंधित याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्वयं का जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य क्या है? देखिए कोई भी भारत का पहला राज्य जो होता है वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको याद रखना है स्वयं का जलवायु परिवर्तन कर, मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है तमिलनाडु। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यूनिसेफ डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यूनिसेफ डे जो है ये 11 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो गुजरात के जो नए मुख्यमंत्री हैं ये भूपेंद्र पटेल बने हैं, याद रखिएगा। और ये भूपेंद्र पटेल लगातार दूसरी बार इन्होंने मुख्यमंत्री का चुनाव जीत लिया है। तो राज्यपाल अब किसने दी इन्हें शपथ दिलाया? तो राज्यपाल दिलाते हैं किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री का शपथ। ये भी याद रखिएगा राज्यपाल कौन थे? तो आचार्य देवव्रत ने भारतीय जनता पार्टी, ये किस पार्टी के नेता थे ये भी आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो ये भारतीय जनता पार्टी के नेता थे भूपेंद्र पटेल, और ये अठारहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने कहाँ के? आपके गुजरात के। तो ये क्रम भी आपको याद रखना है। और इन्होंने लगातार दूसरी बार, कितनी बार? दूसरी बार गुजरात के मुख्यमंत्री के पद की इन्होंने शपथ ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष जो है ये पीटी उषा बनी है, याद रखिएगा आप। ये कम्युनिटी में ये क्वेश्चन दिया गया था हमारे यूट्यूब चैनल में, आप देखे होंगे। नेक्स्ट है आपका भारत की ग्लोबल एविएस, एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में भारत की कौन सी रैंक है? तो भारत की अड़तालीसवां रैंक है, याद रखेंगे आप लोग क्योंकि रैंक पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के लिए टाइम पत्रिका ने किसे चुना है या किसे सम्मानित करेगा? इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये है आपका व्लादिमीर जेलेंस्की को जो है पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत का पहला दिव्यांग विभाग किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? देखिए ये भी भारत का पहला है और दिव्यांग विभाग है, तो ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये जो है महाराष्ट्र में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डीना बोलुआर्ट, बोलुआर्टे है, ये डीना बोलुआर्टे है किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी? तो ये पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है डीना बोलुआर्टे, याद रखेंगे आप लोग। तो किसी देश की पहली महिला राष्ट्रपति या पहली महिला प्रधानमंत्री, ये अपने आप में भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। ऐसे क्वेश्चन को नोट डाउन करके बिल्कुल चलिए आप लोग। भारत में राज्यसभा के नए सभापति के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जगदीप धनखड़ को जो है भारत के राज्यसभा के नए सभापति के रूप में चुन लिया गया है, चुना गया, सॉरी नियुक्त किया गया है। क्या किया गया है? नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में 4 दिसंबर 2022 को समेरू माउंट, समेरू माउंट पर किस देश में ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है? तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये इंडोनेशिया में हुआ है। कहाँ हुआ है? इंडोनेशिया में हुआ है। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, और आपको हमारी मेहनत अच्छा लगता है, पसंद आता है क्वेश्चन, हमारी मेहनत आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों को भी शेयर कर दीजिए ताकि इस वीडियो का लाभ उन तक भी पहुंच सके। लगातार प्रैक्टिस जारी होता रहेगा। cgpsc की तैयारी कर रहे हैं तो उसका भी लगातार प्रैक्टिस जारी होगा, एसआई का भी जारी हो रहा है, तो लगातार चैनल से बने रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।